यदि आप अंडे खाने के सोकिन हैं और आप अपने घर में अंडे को boil करते हैं तो आपको ये वाला मसीन इस्तमाल करना चाहिए ये एक ऐसा मसीन है जो की अंडे को केवल 6 मिनिट में boil कर देगा तो ये जो एक boiler है इसके द्वरा किस प्रकार से अंडे को boil करते हैं चलिए एक बार देख लेते हैं तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसको open कर लेता हूँ इस boiler के अंदर में आपको एक warranty card मिल जाएगा इसके बार आपको यहाँ पे एक को boil करने वाली machine मिल जाएगी तो ये जो boiler है इस boiler में आपको एक cable मिल जाएगा जिसको आपको electric power supply के साथ connect करके इस boiler को चालू करना होता है चालू करने के लिए आपको यहाँ पे बटन भी बिल जाएगा जिसको प्रेस करके आप इसको on off कर सकते हो साथी साथ में आपको यहाँ पे एक cover भी मिल जाता है और एक को रखने के लिए यहाँ पे एक tray भी मिल जाती है इस tray में आप total 6 egg को रखके असानी से boil कर सकते हो यहाँ पर एक plate है जिसके अंदर आपको पानी को fill करना होता है तो चलिए किस प्रकास से अंडे को boil करते हैं उसको हम देख लेते हैं तो हम यहाँ पे पानी को fill कर दिये आप यहाँ पे देख सकते हमें केवाल आदे गिलास का पानी इस्तमाल करना परा अब हम क्या करेंगे जो tray है इसको हम boiler के ऊपर में रख देंगे इसके बाद जो हमारा एक होगा उसको हम tray के ऊपर में रख देंगे अभी के time में दो एक का इस्तमाल कर रहा हूँ आप चाहे तो यहाँ पे total six एक को रख सकते हैं अब एक को रखने के बाद आपको यहाँ पे cover को लगाना होता है cover को लगाने के बाद आप क्या करिए इसका जो power socket है इसको power supply के साथ connect कर दीजिएगा power supply के साथ connect करने के बाद power supply को on करना होगा तो power supply को on करने के लिए यहाँ बटन किया गया है इसको press करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे एक light glow हो रहा है लाइट ग्रोहरा इसका मतलब यह है कि आपका boiler work करना start हो गया अब इस boiler के अंदर में जो एक रखा गया वो 6 मिनिट के अंदर में boil हो जाएगा तो हम थोड़ा सा wait कर लेते हैं तो 6 मिनिट हो चुका है आप देख सकते हैं यहां पे जो हमारा boiler है इस boiler के ऊपर में यहां पे भाप निकल के आ रहा है अब हम यहां पे power को off कर देते हैं और power को off करने के बाद देखते हैं कि हमारा जो एक है boil हो चुका है कि नहीं हुआ है हम यहाँ पर टाइमर को स्टॉप कर देते हैं 6 मिरट 20 सेकंड पर हमने इसको आफ कर दिये यह जो इसका कवर है कवर थोड़ा होट हो गया है तो इसको निकालने के टाइमर आप सावधानी से इसको रिमूब करिएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा एग है बॉइल हो चुका है अब हम इसको एक बाद छिल के देखते हैं कि पूरा अच्छे तरीके से बॉइल हुआ कि नहीं हुआ आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एग है पूरा अच्छे तरीके से बॉइल हो चुका है दूसरे एक को भी हम एक बाद चेक कर लेते हैं बॉइल हुआ है कि नहीं हुआ है एक बाद ठंडा कर लेते हैं गोटी जादा गरम है तो आप देख सकते हैं एक हमारा बॉइल हो चुका है तो यदि आप भी आपके घर में एक को बॉइल करते हैं तो इस टाइप के बॉइलर को बाई करके एक को बॉइल कर सकते हैं यह जो मेरे पास में एक बॉइलर है इसका पावर कंजब्सन है 400 वाट और यह आपको 1800 रुपे में मिल जाएगा यहाँ पे MRP बताएगे 1800 लेकिन इससे आपको कम किमत में असानी से मिल जाएगा तो जैसे कि आपने देखा यह जो एक बॉइलर है इसके दोरह हमने केवल 6 मिर्ट में एक को बॉइल कर दिये यहाँ आप इस एक बॉइलर को बाई करना चाहते हैं तो मार्केट में आपको असानी से मिल जाएगा आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजेगा और चैनल पर नहीं होतो सस्क्राइब भी कर दीजेगा